पाकिस्तानी सेना प्रमुक बाजवा ने भारत को दीगी गीदर भफ की कहा जंग को तयार हैं हम पियोके में बांध बना रहा चीन लोगों ने सड़क पर उतर किया जोड़दार विरोध रात में मशाल जलाकर किया परदर्शन नमस्कार आप देख रहे हैं समचार लगतार मैं हूँ आपके साथ उलिका सेंग रुक करते हैं खबरों की ओर कमर जावेद बाजवा ने भारत को गीदर भपकी दी है जनरल बाजवा ने भारत को खुली चेतावनी दी कि पाकिस्तान पांचवी बार पीडी या हाइबरिड वार को जीतने के लिए तयार है उन्होंने कहा कि पाकिस्तान इस समय काई मोर्चों पर चुनोतियों का सामना कर रहा है भारत का मकसद देश और पाकिस्तानी सेना को बदनाम करना है पाकिस्तान के डिफेंस डे और शही दिवस पर रावल पिंडी में आयुजित कारिक्रम में जरनल बाजवा ने कहा कि हम पांचवे पिढ़ी या हाइवरिट का सामना कर रहे हैं इसका उद्देश पाकिस्तान और सेना को बदनाम करना तथा अववस्था पैदा करना है उन्होंने कहा हम इस खत्रे से वाकिप हैं और देश की मदद से इस जंग को निश्चित रूप से जीतेंगे भारत का नाम ये बिना बाजवा ने कहा कि अगर हमारे उपर युद थोपा गया तो हम हर एक आकरमक कारवाई का करारा जवाब देंगे जर्रल बाजवा ने कहा मैं देश और पूरी दुनिया को एक शंदेश देना चाहता हूँ कि पाकिस्तान एक शांतिय प्रियर देश है लेकिन हमारे उपर अगर युद थोपा गया है तो हम हर एक आकरमक कारवाई का मूद तोड जवाब देंगे हम दुषबन की घातक मन्चा का जवाब देने के लिए तयार हैं पाकिस्तान की जवाबी कारवाई के इरादे के बारे में किसी का संधेय नहीं है भारत के साथ 1965 की जंग में करारी खाने वाले पाकिस्तानी सेना प्रमुख ने दावा किया कि इस यूद में पाकिस्तान को जीत मिली थी हाइबरिड वार्फियर एक व्यापक सेने रणिती है जिसके जर्य दुश्वन देश में राज्चितिक यूद मिश्रित परंपरागत यूद और साइबर यूद को अंजाम दिया जाता है साइबर यूद में फेक निउस, कुटनिती और चुनावी हस्चेप के जर्य दुश्मन को प्रभावित करने प्रयास किया जाता है भारत के खिलाफ हाइबरिड वार्ट छेड़ रखा पाकिस्तान अब भारत पर इसके लिए आरोप लगा रहा है दरसल पाकिस्तान, बलुचिस्तान और खैबर पंग्तुकवा इलाके में इस्थानी जनता के जोड़दार विरोत का सामना कर रहा है इसमें कई पाकिस्तानी सैनिकों को अपनी जान गवानी पड़ी है पाकिस्तान आरोप लगाता है कि भारत ऐसे विद्रोयों की मदद करता है पाकिस्तानी सेना को जन विद्रों के और तेज होने का डर सता रहा है बलुचिस्तान इलाके में चीन भी अर्बो डॉलर का निवेश कर रहा है चीन के मनसूबों को पूरा करने में पाकिस्तान की ब्रान खान सरकार पाकिस्तान अधिकरित कश्मीर की जनता की आवाज नहीं सुन रही है पूके के रालधानी मुझफराबाद में एक बर फिरसे बड़ी संख्या में लोगों ने इलाके में चीनी की ओर से बनाये जा रहे विशाल बांधों का जम कर विरोध किया है प्योके के लोगों ने टॉर्च रैली निकाल कर नीलम जीलम नदियों पर बनाये जारे बांधों का विरोध किया इससे पहले भी बड़ी संख्या में लोगों ने मुझफराबाश शहर के अंदर जोरदार मशाल, जुलूस और विरोध मार्श निकाला था प्योके के लोग नारे लगा रहे थे कि नीलम जेलम पर बांध न बनाओ और हमें जिंदा रहने दो प्रदर्शन कारियों ने कहा कि इन बांधों से पर्यावरण को बहुत नुक्सान पहुचा है पाकिस्तान में ट्विटर पर हाश्टाइग सेव रिवर सेव एजेके से लगतार लोग ट्वीट करके अपना विरोध जता रहे है प्रदर्शन कारियों ने प्रशासन से सवाल किया कि आखिर किस कानून के तहट इस विवादित जबीन पर बांध बनाने के लिए चीन और पाकिस्तान में समझोता हुआ है उन्होंने कहा कि नदियों पर कबजा करके पाकिस्तान और चीन सेयुक्स राज शुरक्षा परिसत के प्रस्तावों का उलंगन कर रहे हैं भारत तो चीन की सीमा पर तनावए बर फिर चरम पर पहुँच गया है चीन ने कहा है कि सोमवार की रात को LAC पर फायरिक हुई 15 जून को गलवान घाटी में हुए हिंसक संगर्ष के बाद से दोनों देशों के बीच हालात समाने करने के लिए वारता हो रही है लेकिन अभी तक कोई नतीजा नहीं निकल पाया है इन घटना क्रमों के बीच विदेश मंतरी एस जैसंकर रूस का दौरा करने वाले हैं जहां सीमा विबाद को लेकर वचीन के विदेश मंतरी वों ये से भी मुलाकात कर सकते हैं विदेश मंतरी एस जैसंकर ने सोमवार को कहा कि LAC पर स्थिती बेहत नाजुक है विदेश मंत्री S.J. संकर ने माना कि L.A.C. पर मौज़ोदा हालत बेहत गंभीर है और दोनों देशों के बीच राजनितिक स्तर पर बेहत गंभीर और गहरी बातचीत की जरूरत है जैशंकर ने कहा कि दोईपक्षी वारता में सरहत के हाला से अलग हटकर दोनों देशों के बीच रिष्टों को नहीं देखा जा सकता है S.J. संकर ने इंडियन एक्सप्रेस के एक्सप्रेस अड़ा के कारिकर में ये बाते कहीं जैशंकर संगाई सायोक संगतन के विदेशमंत्रियों के इस्तर की बैठक में शामिर होने के लिए रूस के दोरे पर जा रही है ये दोरा 9 सितंबर से 11 सितंबर के बीच होगा मैं मैंने में लगदाक में हुए संगर्ज के बाद से रूस में चीनी विदेश मंत्री वांगी से जैशंकर की ये पहली मुलकात हो सकती है कॉंग्रिस नेता राहूल गांदी की ओर से लगतार केंदर की नरेंदर मोधी सरकार पर हमला बोला जा रहा है अब बंगलबार को राहूल गांदी ने मोधी सरकार पर LIC में हिस्सा बेशने को लेकर निशाना साधा है कॉंग्रिस नेता का कहना है कि मोधी जी सरकारी कंपनी बेचो मुहीम चला रहे है राहूल गांदी ने अपने ट्वीट में लिखा कि खुद की बनाई आर्थिक बिहाली को भरपाई के लिए देश की संपत्ती को थोड़ा थोड़ा करके बेचा जा रहा है जनता के भविश और भरोसे को ताक पे रखकर LIC को बेचना मोधी सरकार का एक और शर्मनाख प्रयास है दरसल बीते देने एक ख़बर सामने आई थी कि भारत सरकार LIC में अपनी करीब 25 फिस्दी के हिस्तदारी बेच सकती है जिस पर रहुल गांदी ने हमला बोला है इससे पहले भी भारत सरकार ने कुछ सरकारी कंपनियों में अपनी हिस्तदारी को कम किया है वही एर इंडिया को भी बेचने की कोशिश की जा रही है ऐसे में कॉंग्रस लगतार इस मसले पर सरकार को खेर रहे है समचार लगतार में आज के लिए बस इतना ही बने रहे हमारे चानल आईबेन भारत के साथ